संजय जी, आप ये कह रहे हैं कि सत्ता का रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में होगा, लेकिन किंग मेकर की भूमिका तो ऐसे होती है जो दोनों तरफ से प्ले कर सकती है। मान लीजिए बीजेपी के पास ताकत ज्यादा हुई तो फिर आप क्या करिएगा?
ये एक काल्पनिक सवाल है। बीजेपी बुरी तरीके से हरियाणा में जा रही है, उसका सफाया हो रहा है, बीजेपी का पता नहीं लगेगा, आप देखिएगा चुनाव परिणाम आएगा तो। दस साल के अंदर खट्टर साहब ने हरियाणा को खटारा बनाने का काम किया। आप बताइए, दस साल के अंदर आज बेरोजगारी के जो आंकड़े निकलते हैं उसमें नंबर एक पे हरियाणा पहुंच गया। यहां अग्निवीर का मुद्दा है। हरियाणा के गांव-गांव में आप जाइए, किसी न किसी शहीद के नाम से गेट बना होता है, किसी मेजर के नाम से, किसी जवान के नाम से, किसी सूबेदार के नाम से। पूरा गांव फक्र से कहता है ये हमारा बेटा पाकिस्तान से लड़ते हुए शहीद हुआ, ये हमारा बेटा कारगिल के युद्ध में शहीद हुआ, चाइना से लड़ते हुए शहीद हुआ। आपने अग्निवीर योजना ला दी, चार साल के ठेके पे आप भारत की सेना को रख रहे हैं। आप कहते हैं हमारे किसान का बेटा जवान चार साल में रिटायर हो जाएगा। देश के प्रधानमंत्री चौहत्तर साल में तीसरी बार प्रधानमंत्री बन सकते हैं, किसान का बेटा जवान वो चार साल में रिटायर हो जाएगा। ये कौन सी योजना है आपकी? तो इसलिए इसको लेके काफी विरोध है हरियाणा में, अग्निवीर योजना को लेके। किसानों के साथ जो कुछ हुआ वो किसी से छुपा नहीं है। आपने आंसू गैस के गोले छोड़े उनके ऊपर, साढ़े सात सौ किसानों ने अपनी शहादत दी तीन काले कानून के खिलाफ, पानी की बौछारें की आपने उनके ऊपर, लाठियां भांजी उनके ऊपर, मुकदमे लिखे, आतंकवादी कहा, खालिस्तानी कहा, पाकिस्तानी कहा, क्या क्या नहीं किया। तो ये सारे मुद्दे हैं हरियाणा में। आज लॉ एंड ऑर्डर की बात आप कर लीजिए, जो एक सर्वे आया है सामने, छियालीस महिलाओं के साथ हरियाणा में प्रतिदिन या तो अपहरण या रेप या छेड़खानी की घटनाएं होती हैं। तो इस स्थिति में पहुंचा दिया हरियाणा को। इसलिए एक नए विकल्प की जरूरत है हरियाणा में। और मैं समझता हूं कि जब चुनाव परिणाम आएगा तो निश्चित रूप से भाजपा तो जा रही है, लेकिन aam aadmi party के बिना सरकार नहीं बनेगी।
अभी संजय जी ने कह ही दिया है कि भाजपा जा रही है और aam aadmi party के बिना सरकार नहीं बन रही है। इसका मतलब तो यह है कि आपके सपोर्ट से ही कांग्रेस पार्टी सत्ता में आ पाएगी।
अब आप देखिएगा जो परिणाम आएगा उस समय देखिएगा, अभी तो थोड़ा इंतजार कीजिए, आठ तारीख तक चुनाव परिणाम आने दीजिए।
जब आपका और कांग्रेस पार्टी का विरोधी एक है, आपका प्रतिद्वंदी एक है, तो आप दोनों अलग-अलग चुनावी मैदान में क्यों हैं?
अब देखिए, कई बार ये सवाल हमसे पूछा जाता है, लेकिन इसके जवाब में मेरा ये कहना होता है, और मैं आपसे भी कहूंगा कि आप इस पे रिसर्च कीजिएगा, एनडीए के भी घटक दल एक दूसरे के खिलाफ लड़ते रहे। एक सौ चवालीस करोड़ की आबादी का ये देश है, नॉर्थ ईस्ट में जेडीयू बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ती थी जब एनडीए में थी, अब तो दोबारा गए एनडीए में नीतीश कुमार जी। शिवसेना उत्तर प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, कई राज्यों में बीजेपी के साथ जब रहती थी एनडीए में तब भी लड़ती थी, उनके खिलाफ चुनाव लड़ती थी। तो ये जरूरी नहीं है कि आप हर राज्य के अंदर एक साथ चुनाव लड़ेंगे। हाँ, बहुत सारे राष्ट्रीय मुद्दों पे, राष्ट्रीय मसलों पे पार्लियामेंट हो या ऐसे भी हो, हम लोग एक रहते हैं। लेकिन जब राज्यों के चुनाव आएंगे, जैसे पंजाब है, पंजाब में हमारे लोकसभा के चुनाव में कोई समझौता नहीं हुआ, हम लड़े एक दूसरे के खिलाफ, लेकिन दिल्ली में समझौता हुआ। तो ये डेमोक्रेसी है और ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। यहाँ पर अलग-अलग राज्यों के अलग-अलग मुद्दे होते हैं और उन मुद्दों के हिसाब से आपको निर्णय लेना होता है, कहाँ आपको साथ चुनाव लड़ना है, कहाँ एक साथ नहीं लड़ पाएंगे आप।
लेकिन आपने खुद ने अभी एनालिस्ट की बात की कि आप एनालिसिस करिएगा, तो कई एनालिस्ट का मानना तो ये है कि आप और कांग्रेस पार्टी के अलग-अलग चुनाव लड़ने से कहीं ऐसा ना हो बीजेपी को फायदा हो जाए।
ये कहां से बात चला, चलाई जाती है? मैं आज तक वो थर्मामीटर खोज रहा हूं, मुझे मिला नहीं कि aam aadmi party के लड़ने से बीजेपी को फायदा हो जाता है। मैं आपको एक एक करके चुनाव बताता हूं। हम छत्तीसगढ़ लड़े थे पिछला चुनाव, वहां तो उस बार कांग्रेस जीती थी। राजस्थान भी हम लड़े थे पिछला चुनाव, उस बार भी कांग्रेस जीती थी। कर्नाटका भी लड़े थे, मैं मध्य प्रदेश भी हम लोग लड़े थे, उस बार भी कांग्रेस जीती थी वहां पे। गोवा लड़े थे हम, कांग्रेस वहां जीती थी। तो ये कहना कि aam aadmi party के लड़ने से सिर्फ और सिर्फ बीजेपी को फायदा होगा, इसका कोई थर्मामीटर मुझे आज तक मिला नहीं।
तो यानी बीजेपी वाले सही कहते हैं कि आप कांग्रेस पार्टी की बी टीम है।
अब ये आप उनसे पूछिए कि वो किसकी बी टीम है, बीजेपी वालों से पूछिए किसकी बी टीम है वो। आज भारतीय जनता पार्टी दिल्ली के अंदर, पंजाब के अंदर, हरियाणा के अंदर, जहां जहां हमारी ताकत है, उनके पास या तो कहीं विधायक तोड़ना है, सांसद तोड़ना है, पार्टी तोड़ना है, या फिर एक बेबुनियाद सा आरोप लगा के कि इनकी बी टीम है, इनकी ए टीम है। कभी <laughs> कांग्रेस कहती है उनकी बी टीम है, कभी बीजेपी कहती है उनकी बी टीम है। aam aadmi party का नाम शुरू होता है ए से, और हम हैं अब राष्ट्रीय पार्टी, तो हम सबकी ए टीम है, किसी की बी टीम नहीं है।